गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे संस्कृत में इकारांत पुल्लिंग शब्द, मुनि। तो ये क्या है? ये विभक्तियाँ हैं। प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, संबोधन। और ये एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। तो एक वचन में मुनि को क्या कहते हैं? मुनि। द्विवचन में मुनि, बहुवचन में मुन्यः। द्वितीया में मुनीम, द्विवचन में मुनि, बहुवचन में मुनीन। तृतीया में एक वचन में मुनिना, द्विवचन में मुनिभ्याम, बहुवचन में मुनिभिः। चतुर्थी में एक वचन में मुनये, द्विवचन में मुनिभ्याम और बहुवचन में मुनिभ्यः। पंचमी में मुनेः, द्विवचन में मुनिभ्याम, बहुवचन में मुनिभ्यः। और षष्ठी में मुनेः, मुन्योः, मुनिनाम। सप्तमी में मुनोः, मुनो, मुन्योः, मुनिषु। और संबोधन में हे मुने, हे मुनि, हे मुन्यः। तो ये क्या है? ये मुनि का शब्द रूप है इकारांत पुल्लिंग। अब हम पढ़ेंगे उकारांत पुल्लिंग शब्द। क्या है ये? भानु। तो ये विभक्तियाँ हैं, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, संबोधन। और ये एक वचन में भानु, द्विवचन में भानु, बहुवचन में भानवः। द्वितीया में भानून, द्विवचन में भानु और बहुवचन में भानून। तृतीया में एक वचन में भानुना, द्विवचन में भानुभ्याम और बहुवचन में भानुभिः। चतुर्थी में एक वचन में भानवे, द्विवचन में भानुभ्याम और बहुवचन में भानुभ्यः। पंचमी में एक वचन में भानोः, द्विवचन में भानुभ्याम और बहुवचन में भानुभ्यः। षष्ठी में एक वचन में भानोः, द्विवचन में भानवोः और बहुवचन में भानुनाम। सप्तमी में एक वचन में भानौ, द्विवचन में भानवोः, बहुवचन में भानुषु। संबोधन में हे भानो, हे भानु, हे भानवः। तो आज आपको अपनी संस्कृत की कॉपी में मुनि का और भानु का शब्द रूप लिखना है और इन्हें याद भी करना है।